महोबा में एक यूवक द्वारा बकरी के साथ दुशकर्म करने का मामला सामने आये बकरी मालिक ने आरोपी यूवक के खिलाफ कोतवाली में लिखित तहरीर दे कर दुशकर्म का मुकदमा पंजी कृत करने की मांग की है पुलिस ने तहरीर के आधार पर मामले की जाच शुरू कर दी है दरसल आपको बता दें कि पूरा मामला महोबा शहर कुतवाली छेतरी के रैपूरा खुर्द गाउं का है जहां एक यूवक बकरी चुरा कर अपने साथ गाउं के बाहर ले गया और गले से पैर तक बकरी को बांध कर उसके साथ दुशकर्म कर डाला यूवक की हैवानियत और सिर्फिरी हरकत को लेकर ग्रामिनों में एक खासा अक्रोश है बताया जाता है कि गाउं में रहने वाले जैश्री राम नामक वैक्ती की बकरी को भटेवर गाउं का रहने वाला यूवक चोरी करके अपने साथ ले गया अचानक बकरी के चोरी हो जाने पर बकरी माली ग्रामिनों के साथ बकरी को तलाशते रहे तब ही गाउं के बाहर दो किलो मीटर दूरी पर आरोपी बकरी को गले से पैर तक बांधे हुए दुशकर्म की वारदात करता दिखाई दिया। ग्रामिनो के शोर मचाने पर वह वहां से भागने लगा जिसे ग्रामिनो ने पकड़ भी लिया लेकिन आरोपी सभी को धमकाता हुआ मौके से फरार हो गया। बकरी के साथ है वानियत करने वाले यूवर के खिलाफ अब लिखी तहरीर को तवाली पुलिस को दी गाई है और पूरे मामले में आरोपी के खिलाफ दुशकर्म का मामला लिखकर कारिवाही की मांग की जा रही है।